हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करेंगे MAL और GOR के बीच में जो next ECS T ten series का मुकाबला स्टार्ट होने वाला है। दोस्तों इस वीडियो के अंदर दोनों ही टीमों के पूरी इन्फॉर्मेशन मैं आपको देने वाला हूं। दोनों ही टीमों के क्या रहने वाले हैं आज के मैच का प्लेइंग इलेवन, दोस्तों कौन से प्लेयर किस ऑर्डर पे बल्लेबाजी करने के लिए आएंगे, टी टेन का रिकॉर्ड किस प्रकार है, इनके नाम किसे कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए ट्राई कर सकते हो, सारे इंपॉर्टेंट डिटेल्स मैं आपको देने वाला हूँ। बेस्ट से बेस्ट रिजल्ट के लिए एक बार इस वीडियो को दोस्तों शुरू से अंत तक जरूर देखें। साथ ही साथ वीडियो को लाइक से स्टार्ट करना दोस्तों, बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर देना, ताकि आने वाले टी टेन और टी ट्वेंटी मैचेस का आपको इसी प्रकार वीडियो और इन्फॉर्मेशन मिलता रहेगा। दोस्तों इस मैच का फाइनल टीम के लिए एक बार हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो, जहां पे दोस्तों तीस हज़ार से भी अधिक मेंबर ने ज्वाइन कर लिया है। बिल्कुल फ्री ग्रुप है और आपके हेल्प करने के लिए बनाया गया है। लाइनअप के बाद फाइनल टीम में अगर कोई भी चेंज होता है तो वहीं पे अपडेट कर दिया जाता है। तो इस वीडियो के नीचे आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स, पहला कमेंट में आप क्लिक करके आसानी से ज्वाइन कर सकते हैं। अब चलिए मैच के बारे में बात करते हैं दोस्तों। ये जो पिच है ना, यहाँ पे गोरे क्रिकेट ग्राउंड पे ये मुकाबला होगा और यहाँ का पिच अगर आप देखोगे तो ये एक बैलेंस पिच है। फिर भी दोस्तों जिस प्रकार यहाँ पे पिच माना गया है, मतलब यहाँ का जो सरफेस है आर्टिफिशियल सरफेस रहेगा, और यहाँ का अगर ग्राउंड की बात करोगे तो मतलब थोड़ा सा बल्लेबाजों को एक एक्स्ट्रा सपोर्ट देखने को मिल सकता है। हाँ, यहाँ पे आज की जो मैच है दोस्तों, पेसर्स ने भी काफ़ी कमाल कर सकते हैं, पेसर्स भी काफ़ी बढ़िया विकेट निकाल सकते हैं कि जिस प्रकार यहाँ का पिच है। मैं आपको बता दूं कि आपको जो है बैटिंग फ्रेंडली पिच समझकर यहाँ पे टीम क्रिएट करना है और एक दो फास्ट बॉलर जो बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे आज की मैच के अंदर। MAL के जो टीम है दोस्तों, विकेट कीपर में आपको शान मलिक खेलते हुए नजर आएंगी, जो एक नए प्लेयर है, फिर भी काफ़ी लोगों ने इनको ट्राई करा है। देखो अगर ये खेलते हैं तो मैं मानता हूं कि दोस्तों ये बल्लेबाजी कर सकते हैं इस मैच के अंदर। बाकी लाइनअप के बाद आपको पता चलेगा। फिलहाल अगर आप इनका स्टेट्स देखोगे तो टी टेन के करियर में कोई भी रिकॉर्ड इनके नाम नहीं है और ना ही टी ट्वेंटी मैचेस में इनका करियर में कोई रिकॉर्ड है। बाकी बात करते हैं फैसल मुश्ताक के बारे में, तो पाँच मैच में उनतीस रन बना के छः विकेट निकाले। ये प्लेयर एक अच्छा साबित हो सकता है आज के मैच के अंदर अगर ये खेलते हैं, जो कि टी टेन में बल्लेबाजी भी करा है और गेंदबाजी भी करते हुए नजर आए हैं। शेन अली जो कि चार मैच में दस रन बनाया है, बाकी बॉलिंग से इनका रिकॉर्ड कुछ भी नहीं है दोस्तों। वहीं बैटिंग में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको यहाँ पे दोस्तों आपको जो है विभोत खेलते हुए नजर आएंगे, जो ये प्लेयर चार मैच में इकतीस रन बनाया, बाकी बॉलिंग से फ्लॉप रहे हैं। तो देख सकते हो ये जो बल्लेबाजी है इनका रिकॉर्ड कुछ खास नहीं, मैं इनको इस मैच के अंदर ड्रॉप करने वाला हूँ। मैन शाहिद को अपने टीम में लेते हुए चलेंगे, जो पांच मैच के अंदर देखोगे तो एक सौ उनतीस रन बनाया हुआ है, साथ ही साथ पांच विकेट निकाले भी हैं।
इनका रिकॉर्ड मुझे काफ़ी बेहतरीन लग रहा है और इस वजह से मैं इनको ट्राई करने वाला हूं, जो बल्लेबाजी प्लस गेंदबाजी से इनका रिकॉर्ड बहुत बेहतरीन है। बाकी जुल्फिकार शाह जो कि छः मैच में दोस्तों एक सौ चौंसठ रन बनाए हैं, बॉलिंग से एक, एक, एक विकेट निकाले हैं, बल्लेबाजी करते हैं, गेंदबाजी कम करते हैं। ऑलराउंडर में अगर आप देखेंगे मोहम्मद अदनान गोंडाल जो कि सत्रह मैच में देखोगे तो सात सौ एक रन बना के तेरह विकेट निकाले, मतलब बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों करेंगे। इनको अगर आप चाहें तो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए इस मैच के अंदर ले सकते हैं। अमनदीप सिंह जो कि आठ मैच में दस रन बना के दस विकेट निकाले हैं, बॉलर है, बॉलिंग बहुत बेहतरीन करेंगे दोस्तों, टीम के मेन गेंदबाज ले सकते हैं। अमीर जेब जो कि चार मैच में एक सौ छह रन बना के पाँच विकेट, इनका ही मतलब अगर आप देखोगे मिडल पे बल्लेबाजी करेंगे, गेंदबाजी भी करते हुए दिखेंगे, अगर आप चाहें तो इनके साथ भी जा सकते हैं। बॉलिंग में यासिर सबीर जो कि दो मैच में कोई विकेट इनके ना इनके हाथ नहीं लगाए दोस्तों। मोहम्मद नवीद की बात करते हैं तो इकतालीस मैच में अगर आप देखेंगे पचास विकेट अपने नाम कराए, एक सौ दो सौ दो रन बनाए भी हैं, मतलब बल्लेबाजी इनका काफ़ी बेहतरीन है। तो as a as a bowler आपको भी ट्राई करना है क्योंकि गेंदबाजी भी करते हुए दिखेंगे और बल्लेबाजी भी ठीक ठाक करा है। मोहम्मद असीम सरवर जो कि दोस्तों बारह मैच में देखोगे वन नाइन्टी सेवन रन बनाया, बाकी बॉलिंग अभी तक करते हुए नजर नहीं आए बारह मैच के अंदर। याद रखना अगर ये खेलते हैं इस मैच के अंदर तो बल्लेबाजी भी टीम के लगभग मिडिल ऑर्डर पे बल्लेबाजी कर सकते हैं, तो लाइनअप का थोड़ा वेट करना। बाकी रिकॉर्ड जो है एम ए एल का, इस इस प्लेइंग प्लेइंग इलेवन का टी टेन का रिकॉर्ड आप देख सकते हैं आपके सामने है। वह जी ओ आर की बात करते हैं दोस्तों, तो जी ओ आर के टीम की तरफ से आपको सुमन खेलते हुए नजर आएंगे विकेट कीपर में, जो कि सात मैच में one fifty six run score कराया। मैं इसी के साथ अपने टीम में जाने जाने वाला हूं दोस्तों विकेट कीपर में, जो टी टेन का रिकॉर्ड काफ़ी बेहतरीन है। रोशन सिंह जो कि एक मैच कराया, बैटिंग बॉलिंग से फ्लॉप रहा है, तो इनको मैं ड्रॉप करूंगा। बैटिंग में अगर आप देखेंगे तो तीन मैच में तीन रन यहाँ पे विनोद बनाया हुआ है, मैं इनको भी ड्रॉप करने वाला हूँ इस मैच के अंदर। सुमन कन्वर जो कि तीन मैच में अगर आप देखेंगे तो नौ विकेट अपने नाम कराए, टीम के ये भी गेंदबाजी करते हैं, बैटिंग सेक्शन में भले नजर आएगा, लेकिन हो सकता है इस मैच के अंदर बॉलिंग कंफर्म करेंगे, तो ऐसे बॉलर चाहे तो इनके साथ भी जा सकते हैं। बढ़िया की बात करेंगे दोस्तों तो आठ मैच में सात विकेट निकाला है, नाइन्टी फाइव रन बनाए भी हैं, तो इनको भी अपने टीम में आप ले सकते हैं। मंजीत सिंह जो कि चौदह मैच में देखोगे दो विकेट निकाला है, तेरह रन बनाया है दोस्तों। हालांकि ये अगर आप देखोगे तो इनका रिकॉर्ड उतना उतना अच्छा नहीं है जितना बाकी का यहाँ पे देखने को मिल रहा है, क्योंकि चौदह मैच में मात्र तेरह रन दो विकेट भी निकाले हैं। बॉलिंग करेंगे इसके इस मैच के अंदर हो सकता है एक मैच एक एक ओवर डाले। बाकी ऑलराउंडर में अगर आप देखेंगे इमरान खान जो कि कैप्टनसी के लिए बहुत बेहतरीन ऑप्शन रहेगा, चौदह मैच में तीन सौ एक रन बना के ग्यारह विकेट निकाले हैं, टू ओवर कंफर्म गेंदबाजी करेंगे। राहुल को ले सकते हैं जो कि चौबीस मैच में अगर आप देखेंगे दोस्तों तो यहाँ पे दो सौ बीस रन बना के चार विकेट निकाले हैं। बल्लेबाजी तो इनका स्ट्रांग है ही, प्लस गेंदबाजी भी कुछ ओवर करेंगे। वहीं बात करते हैं अंसर आलम के बारे में तो ग्यारह मैच में एक सौ सत्रह रन बना के छः विकेट निकाले, ये भी बल्लेबाजी गेंदबाजी बहुत शानदार है। बॉलिंग में फारूक हुसैन जो कि सात मैच में देखोगे तो दोस्तों यहाँ पे चार विकेट निकाले, नब्बे रन बनाए भी हैं और इनको अपने टीम में आप ले सकते हैं। मधुकर थापा जो कि सात मैच में ग्यारह विकेट, ये भी टीम के बहुत बेहतरीन गेंदबाजी में से एक है दोस्तों। श्रीपाल मेहता की बात करेंगे तो ये भी देख सकते हैं यहाँ पे चौदह मैच में नौ विकेट निकाले, ये भी टीम के बेहतरीन गेंदबाजों में से एक है। ये भी टीम के कंप्लीट दो ओवर इस मैच के अंदर गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे, तो इनको ले सकते हैं। तो ये देखो रिकॉर्ड है, ये दोनों ही टीमों का रिकॉर्ड है जो आप देख रहे हैं। ऑलमोस्ट सेम प्लेइंग इलेवन इस मैच के अंदर देखने को मिलेगा।
फिर भी दोस्तों अगर कोई भी चेंजेस होता है तो नए खिलाड़ियों का रिकॉर्ड मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप में भेज दूंगा, तो टेलीग्राम ग्रुप जिसने भी ज्वाइन नहीं करा है जल्दी से कर लो। इस वीडियो के नीचे आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स पहला कमेंट में, आप आसानी से क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आप चाहें तो रिकॉर्ड को फॉलो करके आप खुद भी एक टीम बना सकते हैं। हालांकि मैंने आपके लिए टीम बना के रखा है बिफोर लाइनअप, तो चलिए उस टीम की ओर आगे बढ़ते हैं। शुरुआत करेंगे विकेट कीपर में। मैंने आपको कहा था एस ग्रेमे को अपने टीम में ट्राई करूंगा। GOR की टीम की तरफ से बहुत बेहतरीन प्लेयर है, टी टेन का रिकॉर्ड बहुत बेहतरीन है। एस मलिक का भी रिकॉर्ड मैंने आपको दिखाया। टी टेन में कुछ खास खिलाड़ी है नहीं तो मैं इनको ड्रॉप करूंगा, एस ग्रेमे के साथ अपने टीम में जाने वाला हूं GOR की टीम की तरफ से। बाकी का रिकॉर्ड आपने देखा है, मैं ड्रॉप करूंगा, कुछ खास है नहीं। बैटिंग में अगर आप देखेंगे तीन बैट्समैन, GOR के टीम की तरफ से एक खिलाड़ी, बाकी MAL के टीम की तरफ से ये दो खिलाड़ी मुझे काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लग रहा है। यहाँ पे जेड शाह का सिलेक्शन भले कम है, लेकिन मैं आपको बता दूं ये खिलाड़ी बहुत शानदार है। एस कुमार को काफ़ी लोगों ने पसंद करा है, हालांकि ये भी अच्छा खेल सकते हैं, मैं ऐसा नहीं कर रहा हूँ। बाकी जेसन साहब मुझे टी टेन का फॉर्मेट में काफ़ी शानदार रिकॉर्ड, रिसेंट रिकॉर्ड लगा है। बाकी जेब अहमद का रिकॉर्ड मुझे कुछ खास नहीं लगा, इनको भी मैं ड्रॉप करूंगा। ऑलराउंडर में अगर आप देखेंगे तो चार ऑलराउंडर, आई खान को कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए ले सकते हैं। बाकी अगर आप देखेंगे तो MAL के टीम की तरफ से मैंने तीनों खिलाड़ी को ले रखा है, जो बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों करेंगे, इस वजह से मैंने अपनी टीम में ट्राई करके रखा है दोस्तों। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए भी इन दोनों को ले सकते हैं। बॉलिंग में अगर आप देखेंगे तो तीन bowler F Hussain, M Thapa और यहाँ पे एम नदीम। ये जो बॉलर है कंप्लीट आपको दो दो ओवर तक गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे। वाई सबीर का भी रिकॉर्ड टी टेन फॉर्मेट में काफ़ी बढ़िया है। एस मटा भी बॉलिंग कर सकते हैं इस मैच के अंदर, तो अगर आप चाहें तो इनके साथ भी जा सकते हैं। बाकी रिकॉर्ड मुझे कुछ खास नहीं लग रहा है। तो मेरा जो टीम प्रीव्यू है कुछ इस प्रकार रहने वाला है इस मैच के अंदर। बाकी कैप्टनसी की बात करते हैं तो आई खान को मैं ट्राई करूंगा, वाइस कैप्टनसी के लिए एम मंडल के साथ जाने वाला हूं। अभी जो है भाई इस टीम को सेव कर लो और लाइनअप का वेट करना। इस मैच का फाइनल टीम जो है हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा, जिसने ज्वाइन नहीं करा जल्दी से कर लो। इस वीडियो के नीचे आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स पहला कमेंट में। बाकी मिलते हैं भाइयों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।